हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम सर्व में बात करने वाला है अपना आज के लिए वही जो टी टेन का मुकाबला रहने वाला है किस किस के बीच में। एक तरफ है ज़ैग्रेब सकोल और दूसरी तरफ रहने वाली है एक बड़ी अजीब नाम वाली टीम और बड़ा ही अजीब इनका परफॉर्मेंस भी रहता है, बट कुछ ज़्यादा खास नहीं रहता है। तो कौन से प्लेयर लेने हैं जो इनमें से भी ठीक कर सकते हैं और कैसे आपको टीम बनानी है स्पेशली ग्रैंड लीग की, उसके बारे में आके बात करूँगा ध्यान से, ठीक है। आ, एक मिनट का जो उसके ऊपर एकदम डिस्क्लेमर ज़बरदस्त वाला मैं देने वाला हूँ, तो आखिर तक देखना। और बाकी पूरे जो मैच की बात है, क्या स्टैट्स है प्लेयर की, क्या प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, क्या कुछ इनका रिसेंट फॉर्म चल रहा है, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद है लाइक करना मत भूलना और साथ साथ सब्सक्राइब भी कर लेना अगर चैनल पर आप नए हो और आपने वो सब्सक्राइब वाला बटन नहीं दबाया हुआ है अब तक। और एक और काम आप कर सकते हो जो कि है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, Telegram Channel को ज्वाइन करना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो वो भी ज़रूर जाके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। बाकी चलते हैं अभी मैच के ऊपर। तो देखो ऐसा है कि भाई ये दोनों टीम सभी के लिए तो ऐसा है कि ज़्यादा अच्छा खेल नहीं रही है, इनका फिर भी ठीक है, ज़्यादा अच्छा तो इनका भी नहीं है बट ठीक है। बट जो दूसरी टीम है उनका बिल्कुल ठीक नहीं है, उनके हालात ज़्यादा मैं बोलूँगा कि थोड़े ज़्यादा ख़राब है, उनके कुछ खिलाड़ी भी ज़्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस अभी तक रहा नहीं है। तो पहले इस टीम की बात करते हैं। राशिद हशमी बत्तीस मैच में तीन सौ उनचास इनके नाम रन्स है, थर्टीन का रहता है मात्र एवरेज। उसके बाद में सागर मंजूर है, चालीस मैच में फाइव ट्वेंटी थ्री रन्स है, फिफ्टीन पॉइंट थ्री एट का एवरेज इनका देखने को मिल जाता है। शकीब हुसैन सात मैच में नाइन्टी टू रन है, आ, दो विकेट है चार मैच में। उसके बाद में यहाँ से हैदर उसामा सत्रह मैच में रन इनके नाम सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी नाइन है और दस मैचेस में बॉलिंग करते हुए उन्होंने सात विकेट भी निकाले। देन उसके बाद में यहाँ से जय ठाकुर पंद्रह मैचेस में रन है एटी सिक्स, सात मैच में बॉलिंग करते हुए चार विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं। एंड देन यहाँ से अमन महेश्वरी सिक्सटी फोर मैचेस फाइव फिफ्टी थ्री इनके नाम रन रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, बारह का ही एवरेज है। और विकेट्स की बात करें तो उनचास मैचेस में बॉलिंग करते हुए उनतीस विकेट जो है इन्होंने यहाँ से निकाले हुए हैं। आ, उसके बाद में अमन चौबे बाईस मैच में रन तो इनके नाम भी नहीं है बट हाँ विकेट है थोड़े बहुत, बीस मैच में इन्होंने तेरह विकेट निकाले हुए हैं। उसके बाद में यहाँ से बारी आती है फिर मोहित कुमार की, तीन मैच में मात्र यहाँ से सिर्फ और सिर्फ एक रन और बॉलिंग ये कराते नहीं है। उसके बाद में यहाँ से अभिलाष पराग कलम रहते हैं, बारह मैच में रन है इकतीस, बट एक खिलाड़ी बॉलिंग ठीक करते हैं, रिसेंट भी इनका ठीक ठाक सा है, नौ विकेट इन्होंने निकाले ग्यारह मैचेस में। उसके बाद में यहाँ से सुरेश शानमुगन है। अब इसका जो आप नाम देख रहे हो सुरेश शानमुगन, ये बैटिंग ऊपर भी कर सकते हैं, ध्यान रखना। हालांकि रन उतने नहीं है, अड़तीस मैच में रन सिर्फ बीस ही है, पच्चीस मैच में इन्होंने चौदह विकेट निकाले। और उसके बाद में फिर आती है बारी एट लास्ट किसकी, विश्वंत सिंह, चार मैच खेले हैं बट इनकी अब तक एक भी मैच में बैटिंग आई नहीं है, ठीक है। तो ये रहते हैं ज़ैग्रेब सकोल की तरफ से भाई जो पूरी प्लेइंग इलेवन है। एक्चुअली जो इनकी सबसे रिसेंट मैच की प्लेइंग इलेवन है वो है ये, चेंजेस हो सकते हैं वैसे, एक दो तो बेंच प्लेयर भी देख लेंगे, बहुत ज़्यादा बेंच प्लेयर वैसे भी इन दोनों टीम्स में है नहीं। तो ये है ज़ैग्रेब सकोल की जो पूरी प्लेइंग इलेवन है। अब इसमें अगर रिसेंट फॉर्म देखा जाए कि भाई अभी हाल फिलहाल में इन्होंने क्या कुछ किया हुआ है, तो राशिद हशमी जो कि नॉर्मली आपको ओपन करता हुआ दिख जाएगा, इनके साथ वाले जो ओपनर है वो थोड़े चेंज होते रहते हैं, बट फिलहाल के लिए चलो सागर मंजूर है। राशिद हशमी रन बहुत ज़्यादा भी नहीं है बट हाँ बहुत कम भी नहीं है, पिछले पाँच में से तीन मैच ठीक है, दो ख़राब है।
सागर मंजूर पिछले चार मैच में दो मैच बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और दो मैच एकदम खराब है। अब सामने वाली टीम के जिस तरीके की बॉलिंग है मोस्ट प्रॉब्ली आज के लिए इन दोनों में से कोई ना कोई एक तो बड़ी बारी खेल सकता है। ज़्यादा चांसेस वो सागर मंजूर के रहेंगे क्योंकि वो ऐसा खिलाड़ी है जिसने भाई सिक्सटी टू फोर्टी नाइन बनाए हुए हैं। शाकिब हुसैन की बात करें, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करता है। हालांकि पिछले पाँच मैच में दो मैच ऐसे भी जिसमें सिर्फ बैटिंग की थी और बाकी तीन मैचेस में इन्होंने बॉलिंग की, बाकी जिसमें <laughs> बॉलिंग की है उसमें बैटिंग से ज़्यादा कुछ खास नहीं किया। अब ये सिर्फ एक बोल सकते हो ना ट्रेंड है या इसकी किस्मत है, बट ओवरऑल ठीक है, बैट्समैन प्लस बॉलर डेफिनेटली एक सब में से सी बी सी के लिए सबसे ज़्यादा डिफ़ॉल्ट ऑप्शन यही रहने वाला है क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग अभी रिसेंट में करा रहा है तो यही बनेगा। उसके बाद में हैदर उसामा है, ये भी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करता है, अगर करना चाहो तो थोड़ा अलग जाना चाहो तो इसके साथ में आप जा सकते हो। बाकी जीरो रन जीरो विकेट, छः रन तीन, चौबीस रन दो विकेट और यहाँ से जीरो रन जीरो विकेट इनका रहा है परफॉर्मेंस। दो मैचेस बहुत अच्छे हैं, दो मैचेस बहुत ख़राब हैं। जय ठाकुर रन उतने इन्होंने बनाए नहीं है, बॉलिंग बहुत ही ऐसा है कि रेयर है थोड़ा कि कभी कराता है, बाकी ज़्यादातर मैचेस में आपको बॉलिंग कराता हुआ नहीं दिखेगा, जैसे पिछले मैच में कराई थी वो भी पिछले पाँच में से पहली बार, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से अमन महेश्वरी है, बारह छः रन जीरो विकेट, पाँच रन एक विकेट इनका रिसेंट है, तो कुछ ज़्यादा खास भी नहीं किया हुआ इन्होंने। आ, उसके बाद में यहाँ से अमन चौबे है, ये भी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करता है, हालांकि बैटिंग वही है, उतनी कुछ खास नहीं रही है। दो मैचेस है जहाँ पर जीरो जीरो रन है, बाकी विकेट की बात करूँ तो तीन मैच में से दो मैच में इन्होंने एक एक विकेट निकाला है। उसके बाद में यहाँ से मोहित कुमार, इनका तो वैसे कुछ परफॉर्मेंस नहीं है। अभिलाष की बात करें, विकेट इनके नाम पिछले चार मैच में बॉलिंग करते हुए तीन मैच ऐसे हैं जहाँ इन्होंने भाई एक एक विकेट निकाला है। अब दोनों टीम ऐसी है जो कि बहुत ही ज़्यादा कम परफॉर्मेंस आए तो बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं कर सकती कि भाई तीन चार विकेट निकाले, बट हाँ आज के लिए हो सकता है ज़ैग्रेब सोकोल की तरफ से कुछ प्लेयर्स आपको बहुत अच्छा करते हुए दिख जाए, जैसे शाकिब हुसैन है, हैदर उसामा है, सागर मंजूर है, परक कलम है। क्यों? क्योंकि सामने वाली टीम ख़राब है उतनी। आ, बाकी मैचेस में इनसे अच्छी होती थी जो सामने वाली टीम थी, तो ये उतना कुछ खास नहीं कर पा रहे थे। सुरेश शानमुगन कभी बॉलिंग करते हैं कभी नहीं करते हैं, थोड़ा ऐसा रहता है कि फिफ्टी फिफ्टी टाइप, तो बहुत ज़्यादा भरोसा इनकी बॉलिंग पे उसे कर नहीं सकते। बैटिंग से इन्होंने कुछ ज़्यादा खास किया नहीं है और एक मैच में इनकी वैसे बैटिंग आई है यहाँ से, किसकी, विश्वंत सिंह की, इन्होंने रन बनाए हैं ज़ीरो। तो ये है ज़ैग्रेब सोकोल की तरफ से। देखो ओवरऑल ना ज़्यादा प्लेयर जो है आप इसी टीम से लेने का ट्राई करना, आ, जैसे कि राशिद हशमी है, सागर मंजूर है, शाकिब हुसैन है, हैदर उसामा है, इन दो तीन में से भी अगर आप किसी के साथ में जाना चाहो तो। अदरवाइज बॉलर्स की बात करें तो अभिलाष पराग कलम अपने पास में हो जाते हैं, इवन इन तीन में से भी आप ले सकते हो। क्यों? आ, क्योंकि देखो यहाँ से अमन महेश्वरी है जो कि पिछले तीन में से भाई दो मैच ऐसे हैं जहाँ इन्होंने बॉलिंग कराई है और करा भी सकता है। इवन पिछले मैच में भी इसने बॉलिंग कराई थी। अमन चौबे की बॉलिंग रेगुलर रहती है तो इसके साथ में भी आप कहीं ना कहीं जा सकते हो, बट वो दो ओवर वाली उम्मीद जो है इन दोनों से थोड़ी सी कम रखना, हो सकता है इन दोनों में से कोई ना कोई एक ऐसा रहेगा जो एक ही ओवर डाल कर जाए। तो ये है ज़ैग्रेब सोकोल की तरफ से पूरी प्लेइंग इलेवन सब चीज़ें। उसके अलावा इनके बेंच की बात की जाए तो उनके बेंच खिलाड़ी सिर्फ इतने ही हैं। अगर देखे जाए तो वासु पुली बनती है, चौदह मैच में उनतीस रन है, दस मैच में बॉलिंग करते हुए सात विकेट निकाले। स्वयं सियाम अहमद तीन मैच जीरो रन, एक में बॉलिंग करते हुए जीरो विकेट है। मार्क डेविस, ये खिलाड़ी ना पचास साल का है <laughs> ठीक है, इसकी बात की जाए, ये भी मेरे ख्याल से ये एटी नाइनटीन एटी वन या एटी के समथिंग इसका, जब मैं स्टैट्स लिख रहा था तो वहाँ पर लिखा आता है डेट ऑफ बर्थ, कि तुम बोलो कि तुम डेट ऑफ बर्थ भी चेक कर रहे थे इनकी, वहाँ पर लिखा आता है, तो <laughs> ये भी कुछ ना कुछ वैसे ही है। अब पता नहीं है स्कोर में भी क्यों है मार्क डेविस, भाई बचपन का सपना पूरे कर रहे हैं अपना। उन्नीस मैच में देखो ऐसा है, रन तो इनके नाम जीरो है, बट ग्यारह मैच में तेरह विकेट क्रिस्टोफर ओसबॉर्न ने निकाले हैं, बट चांसेस देखो ऐसा है कि दोनों के खेलने के कम ही रहने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में डेविड स्किनर है, ये भी वैसा ही है, ये भी बड़े उम्र दराज खिलाड़ी हैं, अठारह मैच में एटी फाइव रन है। बाकी यहाँ से लूका स्टेप्स बारह मैच में दो रन। एक तरफ ऐसे ये तीन खिलाड़ी जो कि बड़े उम्र दराज हैं, और उसके बाद में एक दो ऐसे खिलाड़ी आते हैं जो बहुत ज़्यादा यंग हैं। बारह मैच में दो रन है। उसका बाद मसूद राना छः मैच जीरो रन, तीन मैच में एक विकेट निकाला है। बाकी कुछ ऐसे खिलाड़ी भी हैं जो कि पहली बार खेलेंगे टी टेन में, रिचार्ड प्रोबस्ट, रजन कुमार रहते हैं और एट लास्ट हमें देखने को मिलते हैं नाबिर हुसैन, ठीक है। ये दो तीन खिलाड़ी हैं जो पहली बार खेल सकते हैं। संदीप कुमार को बीच में एक दो मैच में मौका मिला था तो उन्होंने दो मैच खेले थे, बट रन इन्होंने जीरो ही बनाए थे। तो ये है ज़ैग्रेब सकोल की तरफ से। अब बारी बात करते हैं दूसरी टीम के, बट उससे पहले अब देखो मैं आपको जो चीज़ बता रहा था, एक मिनट के लिए ध्यान से सुनना। मैं हमेशा आपको टी टेन में डिस्क्लेमर देता हूँ कि भाई आपको जो है ग्रैंड लीग में ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्ट करना है, या ग्रैंड लीग आप ज़्यादा खेल सकते हो, मतलब पर्टिकुलरली दस बारह टीम के साथ में, और स्मॉल लीग एकदम कम या तो लगाओ मत, या अगर लगाते हो तो ऐसा लगाओ कि जिसको अगर आप एक दो लीग हार जाओ तो आपको कोई फ़र्क ना पड़े, कोई भी ज़्यादा दिक्कत ना है कि भाई हार गए हैं या पैसा चला गया, वैसा वाला चीज़ ना हो। हमेशा एकदम कम अमाउंट स्मॉल लीग में, इवन अगर अपनी चैनल टीम या आपकी टीम लगातार क्लीन स्वीप कर रही है तब भी ठीक है, क्योंकि वो एक दो मैचेस ही होंगे जहाँ पर फिर आप ज़्यादा इन्वेस्ट करने जाओगे, और टी टेन का आपको पता है झोल होता है टी टेन में, तो वहाँ पर हो सकता है आपने किसी को मेन प्लेयर को एकदम डिफ़ॉल्ट को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया और आपके सामने ऐसा अपोनेंट आया हो जो उसको लेकर ही ना आया हो, जिसको आपने कैप्टन बनाया हो, ठीक है, आ, कि भाई उसको पता हो कि आज वो बैटिंग बॉलिंग नहीं करेगा, तो वो वाली चीज़ है। तो स्मॉल लीग एकदम कम इन्वेस्ट, इवन अगर आप क्लीन स्वीप कर रहे हो तब भी, बट स्टिल कुछ लोग भाई एकदम अंधाधुंध इन्वेस्टमेंट करते हैं, फिर कमेंट सेक्शन में आके रोना रोते हैं कि आ, तुमने इसको कैप्टन बनाया था, इसने बॉलिंग नहीं की। तो भाई अब अनएक्सपेक्टेड चीज़ें मैं पहले ही बोल चुका हूँ टी टेन में होती है, ठीक है। तो वापस से बता रहा हूँ कि टी टेन सिर्फ मैं इसलिए वीडियो बनाता हूँ कि आप ग्रैंड लीग ज़्यादा खेलो, क्योंकि देखो कभी कभी ना वो जो डिसएडवांटेज होता है कि भाई कोई मेन प्लेयर बॉलिंग नहीं कर रहा है, कोई मेन बैट्समैन आज के लिए बैटिंग करने नहीं है और आपने उसके ऊपर ग्रैंड लीग में रिस्क लिया है, इवन सिर्फ एक दो टीम में ही लिया हो चाहे, तो वो आपकी एक दो टीम जो है ग्रैंड लीग जिता सकती है। तो इस वजह से वीडियो में बनाता हूँ टी टेन का, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी नहीं होते। स्मॉल लीग अगर आप खेलना चाहो अपनी मर्जी से खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब बोलोगे चैनल पे टीम क्यों डालता है, क्योंकि हमारे कुछ भाई होते हैं जो कि थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, तो वो भी फिर बोर्ड पर आते हैं कि भाई हमने लगा दिया अब टी टेन की टीम, तो फिर देनी पड़ती है, नहीं तो इस वजह से। तो I hope ये चीज़ आप समझ जाओ।
I hope समझ जाओ। जिन्होंने वो कमेंट सेक्शन में वो कल के दिन पूरा एकदम स्पैम मारा था कि वो प्लेयर नहीं किया, वो उस प्लेयर ने बैटिंग नहीं की, उस प्लेयर ने बॉलिंग नहीं की, गलत बताया था, वो गलत बताया था, तो आज उन्होंने तो देखी नहीं होगी, बट जो देख रहे हो आप लोग I hope ये चीज़ समझो। अब बात करते हैं देखो दूसरी टीम के, एक मिनट से ज़्यादा हो गया ना, हबीबुल्लाह शाह मुरादी। अब देखो ऐसा है कि पता नहीं क्यों बट इस टीम के जो भी रिकॉर्ड्स हैं ना वो किसी भी कोई भी साइट जो है जो टी टेन के स्टेट्स है या ऑफिशियल है इवन फैन कोड वाले अपडेट कर नहीं रहे हैं, बट मैं आपको बता दूंगा इनके जो रिसेंट फॉर्म है और क्या कुछ चल रहा है। आ, बाकी जिनके रिकॉर्ड्स हैं उनके आप देख सकते हो, पंद्रह मैच में रन है एक, नौ मैच में चार विकेट है। मैसी तोस्तर्क इस टीम का सबसे बेहतर खिलाड़ी और जो सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स इस टीम से देता है, ओवरऑल नहीं जो इस टीम से देता है। सिक्सटी टू मैचेस में छः सौ इकतालीस रन है, सत्रह का एवरेज, फिफ्टी एट मैचेस में फिफ्टी फाइव विकेट है। उसके बाद बेसिर करकिन एक मैच एक रन, एक, आ, एक मैच में बॉलिंग करते हुए विकेट भी इनके नाम जीरो है। उसके बाद में सली एलिस अठारह मैच सेवेंटी थ्री रन है और दस मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाल रखे हैं। Then यहाँ से शकील फ़ारूकी चौदह मैच तीन रन है और सात मैच में इनके नाम पाँच विकेट है। मेहमत सिनार है, इनकी बैटिंग हालांकि ऊपर भी आ सकती है, वैसे किया नहीं है कुछ बैटिंग से बटा सकती है। पंद्रह मैच में इकतीस रन है, नौ मैच में चार विकेट। और उसके बाद में बात की जाए अली ओजडेमिर की, अठारह मैच छत्तीस रन, चार मैच में बॉलिंग करते हुए विकेट है इनके नाम जीरो। ठीक है, तो ये तो है इस टीम से भाई जो ओवरऑल प्लेयर्स का परफॉर्मेंस रहता है, कुछ ज़्यादा खास नहीं है, एक दो को अगर मैं छोड़ दूँ तो। उसके अलावा देखो इनके रिसेंट की बात की जाए, इन्होंने मैचेस काफ़ी खेले बट इनके ज़्यादातर मैच जो है वो अबेंडन रहे हैं और जो खेले हैं उसमें ये ज़्यादा हारे हैं। और परफॉर्मेंस इनका एकदम वो बोल सकते हैं ना कि लो रहा है। हबीबुल्लाह शाह मुरादी देखो तीन मैच खेले, एक मैच ऐसा था जिसमें नोट आउट था, बाकी दो मैचेस में रन है जीरो। अहमद शोशगन की बात की जाए इक्कीस रन जीरो विकेट, चार रन जीरो विकेट और फिर यहाँ से एक विकेट है, एटलीस्ट ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करता है। नूर अहमद की बात की जाए छः रन है और एक मैच में इनके नाम जीरो रन जीरो विकेट था, बाकी देखो ज़्यादा बॉलिंग कराता नहीं है, ध्यान रखना। उसके बाद में मैसी तोस्तर्क है सोलह रन एक विकेट, एक रन जीरो, अठारह रन एक विकेट और दो विकेट। तो इसी का परफॉर्मेंस है जो आपको बाकी सबसे एटलीस्ट थोड़ा बेहतर देखने को मिल जाता है। बाकी अहमद शाह चार बाईस जीरो, बैसर करगिन तो भाई ऐसा है कि सिंगल डिजिट स्कोर से ऊपर ही नहीं गया ये बैटिंग करने में पिछले चार मैच में। हसन यानार ये कभी ओपन आता है कभी बहुत नीचे आता है बैटिंग करने, बिल्कुल भरोसा नहीं इनके बैटिंग ऑर्डर का। जीरो दो और जीरो का इनका स्कोर है। उसके बाद में यहाँ से सारा सली एलिज है, एक मैच में जीरो बनाए थे, एक मैच में चौदह रन जीरो विकेट का है। आ, शकील फ़ारूकी लगातार वैसे बॉलिंग तो करता है बट विकेट नहीं मिले, जीरो जीरो जीरो। और महमद सिनार भी लगातार बॉलिंग करता है बट विकेट इसके खाते में भी नहीं रहे, zero wicket zero wicket zero wicket zero wicket है। और अली ओजडेमिर की बॉलिंग का कम भरोसा रहता है, एक मैच ऐसा था जहाँ जीरो not out, बाकी जीरो और जीरो विकेट इनके नाम है यहाँ से। ठीक है, तो इधर से आप कम ही प्लेयर ले सकते हो, तीन या चार या इवन उससे भी कम। ग्रैंड लीग वगैरह में आपको रिस्क लेना हो तो भाई कुछ ऐसे खिलाड़ी के ऊपर ले सकते हो जो at least batting plus bowling दोनों पूरी करते हैं।
अब बाकी स्मॉल लीग के लिए अगर देखा जाए तो मैसी तो उत्तर यहाँ से डिफॉल्ट रहेगा, उसके बाद में अहमद सोचगन अपने पास में एक ऑप्शन बनता है और इवन अगर किसी एक बॉलर में से आप जाना चाहो तो उनमें से जा सकते हो। नेक्स्ट बाकी इनके पास में बेंच भी है, यहाँ नल्टून है तीन मैच में पाँच रन, बाकी दो ऐसे हैं जो पहली बार खेलेंगे टी टेन। मोहम्मद इरशाद खेल चुका है बट ज़्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं था इसलिए बाहर है। शमसुल्ला एहसान है सात मैच में दस रन और उगार डोगन है जो एक मैच खेला है यहाँ पर, आ, कुछ उतना खास नहीं किया था, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात कीजिए अपनी टीम की तो हशमी को रखा है विकेट कीपर, डिफ़ॉल्ट चॉइस रहने वाला है। मंजूर है, उसके बाद में हैदर है, देन ओस्तर्क हो गया, जय कुमार हो गया, महेश्वरी है, हुसैन है, चौबे, परकलम, शोशगन एंड यहाँ से अगर बात की जाए एट लास्ट हमारे रखा है महमद सिनार को। तो ये जाती है टीम कैप्टन किया है यहाँ से शकीब हुसैन को और वाइस कैप्टन मैंने किया है यहाँ सागर मंजूर की एक बहुत बड़ी इनिंग हो सकता है इनकी तरफ से देखने को मिल जाए। बाकी वाइस कैप्टन जो डिफ़ॉल्ट रहने वाला है, जो मतलब ऑलमोस्ट हर कोई बनाने वाला है और बनाना भी चाहिए, मैसित ओस्तर के यहाँ से है। तो ये जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाक से कर लो एंड बाकी ऑल the best इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।